हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं बैंगलूरू में देश भर के रेलवे अधिकारी बैठक में शामिल होने के लिए पहुचे इसमें उत्तर पश्चिम रेलवे के जीम भी शामिल हुए उत्तर बश्चिम रेलवे ने बैठक में बताया कि उत्तर बश्चिम रेलवे के तहर जैपूर, जोतपूर और अजमेर से चलने वाली रेलो में यात्रियों की तादाद लगातार बढ़ती जा रही है श्री गंगा नगर जैपूर और हनुमानगर तक आएंगी ट्रेने चासी से श्री गंगा नगर नई ट्राई विकली ट्रेन चलेगी आगरा से मथूरा, मथूरा से अलवर, अलवर से जैपूर को लोहारू हनुमानगर तक बढ़ाने का फैसला लिया गया है ट्रेन नंबर 12439 और 12440 श्री गंगानगर से नांदेडवाया, नांदेडवाया से हनुमान गट के फेरी बढ़ा कर ट्रेन का भिवानी से रेवाडी, रेवाडी से अलवर, अलवर से मतुरा होकर संचालित किया जाएगा ट्रेन नंबर 22307 और 22308 विकानेर से हावडा को, बांदी कुई से अलवर, अलवर से मतुरा, मतुरा से आगरा होकर संचालित किया जाएगा दिल्ली से रेवाडी पैसेंजर का अलवर तक विस्तार किया जा रहा है ट्रेन नंबर 20489 और 20490 बार्डमेर से जैपुर ट्रेन का मतुरा तक विस्तार करने की मांग की गई है इसके अलवा ट्रेन नंबर 09007 और 09008 विवानी से मुंबई विकली ट्रेन को नियमित करने की मांग की जा रही है पिछली बैठक में प्रस्तावित कानपूर से जैसल मेर नई ट्रेन शुरू करने पर चर्चा की जा रही है जबलपूर से जैसल मेर वाया जासी से आगरा मतुरा से अलवर होते हुए बाई विकली ट्रेन संचाले करने की मांग की गई है फिलहाल उत्तर पर्चिम रेलवे ने इन साथ रेलों के संचालन की तैयारिया शुरू कर दी है हाला की तारीक का एलान अभितक नहीं किया गया है लेकिन रेलवे के सुत्रक का बता रहे है कि जुलाई महिने में इन रेलों का संचालन शुरू कर दिया जाएगा जागरुप टीवी की जैपुर से खास रिपोर्ट